हेलो फ्रेंड्स, Shivi Ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं custard sago jelly sharbat. तो इसे कैसे बनाते हैं, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए हमने लिया है पानी। पानी हमने लिया है डेढ़ गिलास के करीब। अब उसमें ऐड कर देंगे आधी कटोरी के करीब चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये हम जेली बनाने के लिए चीनी हमने इसमें ऐड की। तो हम बनाएँगे corn flour की जेली। तो इसके लिए हमने corn flour ले लिया है चार चम्मच के करीब और इसमें हम पानी ऐड कर देंगे और इसे हम एक पतला सा बैटर तैयार कर लेंगे जिससे इसमें कोई लम्स ना रह जाए और इसे हम चला लेंगे। और पानी में उबाल आ चुका है और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे corn flour. और corn flour ऐड करते ही जो हमारा पानी था वो गाढ़ा होने लगा, यानी थिक हो गया है। इसे हम लगातार चला लेंगे। तो देखिए जो corn flour हमारा सफ़ेद था, अब ये इसमें लगातार चलाते हुए देखिए ट्रांसपेरेंट कलर का हो चुका है। इसे लगातार ही चला लेंगे, नहीं तो इसमें जो गुठलियाँ हैं वो पड़ जाएँगी। तो ये जो हमारा जेली पाउडर है वो अच्छे से, जेली हमारी अच्छे से बन नहीं पाएँगी। तो देखिए इसे हम लगातार चला रहे हैं, इसमें कोई भी लम्स नहीं पड़ा है, ना ही कोई गुठलियाँ। इसे चलाते हुए पका लेंगे। और देखिए ये जो चलाते हुए हमें इसे पाँच मिनट के करीब हो चुका है और ये देखिए अभी पतला है। तो इसे हमारा, हमने इसे बना लिया है और अब इसे हम तीन अलग बर्तन में रख लेंगे। तो इसमें जब देखिए हमने तीन अलग कलर ले लिए, एक ग्रीन, रेड और येलो। इन तीनों में हम इसे कलर ऐड कर देंगे और गरम गरम में ही इसे ऐड करेंगे, वरना जो ये जेली है हमारी वो सेट हो जाएगी। तो देखिए इसे तीनों कलर हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। तो दूसरी तरफ हम क्या करेंगे, दूध उबालने के लिए हमने पहले से ही रख दिया था। तो दूध हमने लिया है एक लीटर के करीब और दूध उबलने के लिए रख दिया। साथ ही हम ऐड करेंगे sabja seed. sabja seeds गर्मियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो उसे हमने लिया है एक चम्मच के करीब sabja seeds और इसे पानी डाल के रख देंगे जिस देखिए दूध जो उबल रहा है, अब इसे हल्का सा गुनगुना हुआ है तो इसे हम निकाल लेंगे एक चम्मच के करीब और इसे हम custard powder में डाल देंगे और इसे custard powder में इसे चला लेंगे। तो इसे जिसे हम चलाएँगे तो जिसे इसमें लम्स ना पड़े और इसे मिक्स कर लेंगे, क्योंकि दूध में हम इसे custard powder ऐड करेंगे। तो देखिए इसे हमने मिला लिया है और दूध में भी काफ़ी अच्छा उबाल धीरे धीरे उबाल आने लगा था। तो देखिए उबाल आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, गैस को धीमा कर लेंगे और इसमें हमने चीनी ऐड कर दी थी थोड़ी सी। तो अभी इसमें हम ऐड कर देंगे ये custard powder और इसे चला लेंगे जिससे इसमें कोई लम्स ना पड़े। देखिए इसे हमने चला चला लिया है और इसे अभी देखने धीरे धीरे चला लेंगे और ये अभी थोड़ा सा डार्क होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए ये डार्क होना स्टार्ट हो गया है।
देखिए custard powder डाला तो इसे इसका जो कलर है वो एकदम से डार्क येलो कलर का हो गया है। तो इसे अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब हम गैस ऑफ़ करके इसे ठंडा होने के लिए रख देते तो अभी इसका सागो यानी custard sago बनाने के लिए हम क्या करेंगे, दो गिलास के करीब गर्म पानी लेंगे, उसे गर्म करने लेंगे और एक छोटी कटोरी के इसमें यानी स्पून के हिसाब से चार स्पून के करीब sabudana ले लेंगे। तो sabudana को हम दो बड़े गिलास में इसलिए ऐड करेंगे जिससे जो आ, sabudana का जो एक्स्ट्रा जिसको स्टार्च बोलते हैं वो निकल जाए, क्योंकि हमें इसका हल्का सा दाने इसके यूज़ करने हैं। तो देखिए इसे अब हमने उबालने के लिए रख दिया है। पाँच मिनट के करीब उबल चुका है और इसमें जो हमारा sabudana था तो वो दे दे धीरे धीरे ट्रांसपेरेंट कलर का होने लगा है। तो देखिए उबाल आ रहा है। तो अभी इसे हमें पकाते हुए दस मिनट के करीब हो चुका है। तो अभी धीरे धीरे ये पक गया। इसे हम चेक कर लेंगे कि जो हमारा sabudana है वो अंदर तक पका है या नहीं। तो दस मिनट के करीब हमने इसे पका लिया है और ये पक गया है। अब गैस ऑफ़ कर देंगे और इसे हम ठंडा कर निकाल लेंगे, ठंडा कर लेंगे और इसमें हम ठंडा ठंडा पानी डाल देंगे जिससे इसका जो पकने का प्रोसेस है वो कम हो जाएगा और साथ में ये खिला खिला रहेगा। तो इसे भी हम एक साइड में रख लेते हैं और अब हम देखते हैं जो हमारी जेली हमने corn flour की बना रखी थी वो कैसी हुई। तो इसे भी हम कट कर लेंगे। तो ये अच्छे से सेट हो गई हैं। देखिए हमने इसे कट कर लिया है। आप किसी भी साइज़ में इसे कट कर सकते हैं। तो हमने छोटी छोटी इसे कट करके रखा हुआ था और ये देखने में बहुत ही अच्छी लग रही हैं। तो अभी इसे हम निकाल लेंगे। इन्हें हम सारे कलर को एक साइड में सारी जेली और सारे कलर को एक साइड में कर लेंगे। तो अभी हम एक बर्तन लेंगे तो दूध हमारा ठंडा हो चुका है। इसे भी हमने फ्रिज में रख दिया था ठंडा होने के लिए। अब इसमें ऐड कर देंगे सागो यानी sabudana और देखिए इसे हमने मिला लेंगे अच्छे से। तो अभी वो चिपक गया था तो इसे हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये चारों तरफ़ से अच्छे से मिल जाए। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने जेली बना के तो अभी हम इसमें जेली ऐड कर देंगे। तो इसी तरह से हम सारी जेली इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए देखने में कितनी अच्छी रंग बिरंगी कलर की जेली हमारी लग रही है। तो देखिए सारी जेली इसमें ऐड कर दी है और साथ ही अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो sabja seeds हमने भिगो के रखा था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। तो वो हमने इसमें ऐड किया तीन बड़े चम्मच के करीब इसमें हमने ऐड कर दिया। तो देखिए हमारा शरबत बनकर रेडी हो चुका है। ये ठंडा ठंडा शरबत पीने में बहुत ही टेस्टी है, आप इसे ज़रूर बनाएँ। अब हम इसे एक गिलास में सर्व कर लेंगे। तो देखिए आप गिलास कटोरी जिसमें भी आप इसे सर्व करना चाहें उसमें आप इसे सर्व कर सकते हैं। और ये कस्टर्ड jelly sago बहुत ही टेस्टी लगता है। ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स कट करके डाल दीजिए और ये लीजिए हमारा custard sago jelly sharbat बनकर रेडी हो चुका है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे like करें, share करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को subscribe करें।